नमस्कार दोस्तों, मैंने आज देखा नेपाली फिल्म Chiso Maanchhe. मतलब क्या कहूँ यार, फिल्म का ट्रेलर देख के मुझे ऐसा लगा था कि भाई ये कुछ यूनिक चीज़ होगा। मतलब स्वास्तिमा खड़का का जो अलग गेटअप था और उनका जो कैरेक्टर एक पकड़ा हुआ था उन्होंने, ऐसा लग रहा था कि भाई हाँ कि कुछ डिफरेंट लेवल पे नेपाली फिल्म में आने वाला है। <laughs> लेकिन क्या कहूँ, जब मैं सिनेमा हॉल में गया, अपने घर से तकरीबन 55 किलोमीटर बाइक से गया मैं फिल्म को देखने, और वहाँ पर जब जाकर फिल्म देखने मैं सिनेमा हॉल में पहुँचा, अंदर गया तो बहुत ही कम लोग थे वहाँ पे। और जब फिल्म स्टार्ट हुआ तो मुझे कसम से कह रहा हूँ, मुझे नींद आ रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं क्यों आ गया हूँ ये फिल्म देखने। यार होता है कि फिल्म आप रियलिस्टिक बना रहे हो, मतलब कुछ स्टोरी तो रखना चाहिए ना आपको। दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म की सबसे जो प्लस पॉइंट है ना, जिसके लिए अगर आप चाहो तो देख सकते हो, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ये फिल्म देखो, आप चाहो तो देख सकते हो। स्वास्तिमा खड़का का एक अलग लुक, उनका उस लुक में ढल जाना और उनका एक्टिंग का परफॉर्मेंस जो है वो देखना अगर आप चाहते हो तो ये फिल्म आप ज़रूर देख सकते हो। लेकिन अगर आप इसके साथ अगर कहानी कुछ ढूंढ रहे हो तो कुछ नहीं मिलेगा। एकदम से फिल्म एकदम से डिसअपॉइंटिंग है। मुझे नींद आ रहा था फिल्म को देखते हुए। बहुत ही बोरिंग स्क्रीन प्ले है इस फिल्म का। फिल्म का स्टोरी है कि एक लड़की रहती है स्वास्तिमा खड़का, जिनका 15 साल की एज में शायद शादी हो गई रहती है। उनका हस्बैंड कतार में रह रहे होते हैं, लॉकडाउन का टाइम चल रहा होता है, वहाँ पे कतार में उनका हस्बैंड का डेथ हो गया है और उसका बॉडी आता है काठमांडू। काठमांडू से उस बॉडी को बाजुरा नाम के जगह पर ले जाने के लिए ये पूरा स्टोरी क्रिएट किया गया है। इस फिल्म की एक्टिंग डिपार्टमेंट को छोड़कर मुझे कुछ भी सही नहीं लगा, चाहे स्क्रीन प्ले हो, चाहे इस फिल्म का स्टोरी हो। जब एक ही आदमी हर चीज़ करने लगता है तो या तो बहुत ही बढ़िया निकल के आता है या तो बहुत ही डिसअपॉइंटिंग आता है। तो यहाँ पर डिसअपॉइंटिंग हम सभी को देखने को मिलेगा, जहाँ पर डायरेक्टर, सिनेमेटोग्राफर एंड इस फिल्म के जो स्टोरी राइटर है एक ही आदमी है, उनका नाम है दीपेंद्र के खनाल। यहाँ पर दोस्तों मैं माफ़ी चाहूँगा कि आप सभी को दुख लगेगा सुनते हुए, मुझे बोलते हुए भी दुख लग रहा है, लेकिन सच में ये लोग चाह तो रहे थे कि कुछ डिफरेंट करें, लेकिन डिफरेंट करने की चाहत में दीपेंद्र के खनाल जी फिल्म में स्टोरी ही डालना भूल गए। उनको लगा भाई कैसी भी स्टोरी डाल दो, फिल्म में अच्छे अच्छे स्टार को ले लो, फिल्म हिट कर जाएगी। लेकिन शायद ये फिल्म उतना लोगों के दिल पर असर ना कर पाए, मुझे ऐसा लगता है। दोस्तों दूसरी जो बात है, मुझे इस फिल्म की सबसे वाहियात बेकार बात लगा, जो मैं अपने दिल से कह रहा हूँ, <laughs> हस्बैंड का बॉडी अभी जला नहीं है, वो रोमांस करना चाह रही है। अब आप लोग कहोगे कि हाँ ऐसा क्यों नहीं हो सकता है, तो स्टोरी का डिमांड होगा। नहीं भाई, एक तरफ से वो लड़की को बहुत ही सीरियस दिमाग वाली दिखाया जा रहा है, तो एक जगह पे ऐसा दिखाया जा रहा है कि वो रोमांस कर रही है, ऐसा ही बच्चों की तरह खेल कूद रही है, जबकि उसका हस्बैंड मरा पड़ा हुआ है, वैन में है, वो खेल रही है, कूद रही है। मुझे बहुत ही डिसअपॉइंटिंग लगा ये। दोस्तों ये फिल्म काफ़ी हद तक रियलिस्टिक दिखाया गया है, लेकिन लोगों का आदत पड़ गया है कि कुछ सिनेमैटिक देखें, रियलिस्टिक में भी कुछ ड्रामा हो, तो ड्रामा इस फिल्म में एकदम से गायब है, स्टोरी गायब है, सिर्फ एक जर्नी दिखाया गया है, ना तो स्टार्टिंग का पता चलता है ना तो एंडिंग का पता चलता है, इंटरवल कब हो रहा है पता नहीं चल रहा है। तो मतलब बहुत ही डिसअपॉइंटिंग किया गया है। ये एक्सपेरिमेंट करने के चक्कर में ये लोग बहुत ही, मेरे ख्याल से, शायद मेरा पर्सनल ओपिनियन है, हो सकता है आपका ना हो, लेकिन मुझे सही नहीं लगा ये फिल्म, एकदम से मुझे नहीं सही लगा। <clears throat> मुझे ये लग रहा है कि पचपन किलोमीटर पचपन किलोमीटर एक सौ दस किलोमीटर मेरा ट्रिप हुआ है, और ये फिल्म देखने के बाद मुझे खुद पे गुस्सा आ रहा है कि मैं ये फिल्म क्यों देखने गया था। लेकिन मुझे ट्रेलर देख के बहुत ही प्रोमिसिंग लगा था कि फिल्म अच्छा होगा। दोस्तों फिल्म में अच्छी एक्टिंग करना एक बहुत ही ज़रूरी पार्ट होता है, लेकिन फिल्म का स्टोरी में दम होना भी उतना ही ज़रूरी है, जो कि इस फिल्म में मिसिंग है। मुझे इस फिल्म की स्टोरी में उतना दम नहीं लगा। सॉरी टू से यार दोस्तों कि आपको बुरा लगेगा, लेकिन मैं सच बोल रहा हूँ, मुझे वाह वाह नहीं करवाना है, मुझे सिर्फ तारीफ नहीं कराना है। जो गलती इन लोगों ने किया है, मुझे जो अच्छा नहीं लगा मैं वो बोल रहा हूँ। कबड्डी फोर मुझे एकदम से फुल इंटरटेनिंग मूवी लगा था, कॉमेडी था उसमें, हर चीज़ मुझे अच्छा लगा था, स्क्रिप्ट उसका अच्छा था, अच्छा लगा था मुझे। नेपाली फिल्म ही आमा है जिसका स्टोरी एक ही सिर्फ अस्पताल में दिखाया गया है, हॉस्पिटल में पूरा फिल्म एंड हो जाता है, फिर भी फिल्म बहुत ही इंगेजिंग है, स्क्रिप्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। लेकिन यह फिल्म मुझे बहुत ही डिसअपॉइंटिंग लगा, मुझे पैसा बर्बाद ही, मुझे लग रहा है कि मेरा पैसा बर्बाद हो गया इस फिल्म को देख के।
दोस्तों मैं ये नहीं है कि मैं सिर्फ तारीफ़ करूंगा कि हाँ मुझे व्यूज़ चाहिए, मुझे लाइक चाहिए, बहुत ही तारीफ़ कर दूँ, बहुत ही अच्छा है, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, स्टोरी बहुत अच्छा, नहीं, जो चीज़ कमी है वो मैं कमी बता रहा हूँ आप सभी को। दोस्तों इसी तरीके से रियलिस्टिक रिव्यू देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद, खुदा हाफिज़, have a nice day.